दलितों का, वंचितों का, गरीबों का, मजलूमों का हक हकूक की लड़ाई लड़ना अगर नक्सली कहलाता है तो हमें ये स्वीकार है और आजीवन स्वीकार रहेगा, हम आजीवन नक्सली बने रहेंगे।
हम्म। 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 तो क्या आप दलितों का आवाज
अगर आप जाति से दलित हैं तो आप नक्स, नक्सलाइट हो गए, नक्सली हो गए।
हम्म। कैसे? मतलब दलित नक्सल हाँ।
अगर आप पिछड़े हैं तो आप नक्सली हो गए।
हाँ।
अगर आप मुसलमान हैं तो आप आतंकवादी हो गए।
हाँ। हाँ।
ये मानसिकता फैलाई गई, मेंटलिटी है।
हम्म।
दलितों को मतलब कहिए तो खटिया पर बैठने का अधिकार नहीं था, कुर्सी पर जैसे हम बैठ के बात कर रहे हैं ये अधिकार नहीं था।
हम्म।
उस अधिकार को दिलाने के लिए लड़ाई जो थी नक्सलबाड़ी गांव से सीधे एकवारी गांव में आकर पहुंची।
हम्म। हम्म।
कि अगर दलितों पर जो जुल्म अत्याचार हो रहे थे, दलितों का जनसंहार करने वाले के आप साथ लेकर घूम रहे हैं, दलितों का जनसंहार रचाने वाले बरमेश्वर मुखिया का आप लोग पैर पूजते हैं, तो आप लोग क्या हैं?
हम्म। हम्म।
ये लोग दलित विरोधी लोग हो गए।
हम्म।
फिर ये लोग किस मुंह से दलित के दरवाजे पर जाएंगे, दलितों से वोट लेंगे? जिनके घर की हत्या हुई, जिनका सुहाग उजड़ गया, जिनके सर से पिता का साया उठ गया, जिनके गोद सुने हो गए, उनके दरवाजे पे किस मुंह से जाएंगे?
हम्म। हम्म।
और उस लड़ाई को किसी ने लड़ा, उनके बचाव को किसी ने किया, आप उसको नक्सलाइट बोल दिए। प्रत्येक क्रिया के विरुद्ध में एक प्रतिक्रिया होती है, उस प्रतिक्रिया को माले ने अंजाम दे दिया।
हम्म।
नक्सली शब्द देश के पश्चिम बंगाल के नक्सलबाड़ी गांव से निकला हुआ शब्द है।
हाँ। अच्छा।
जो आवाज बनने के लिए नक्सलबाड़ी गांव से एक आंदोलन की शुरुआत हुई और उस आंदोलन में जो लोग शामिल हुए उन लोगों को नक्सली नाम दिया गया।
हम्म। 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 हम्म।
गर्भवती महिलाओं को इसलिए मारा गया था कि क्योंकि वो नक्सलाइटों को जन्म देंगी, और पेट में पल रहे बच्चों को मारा गया था कि जन्म लेकर ये नक्सलाइट बनेंगे।
हम्म। हाँ।
छोटे छोटे मासूमों को इसलिए मारा गया था क्योंकि ये बड़े होकर नक्सलाइट बनेंगे।
हम्म। हम्म।
तो ये मेंटलिटी है, ठीक है। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो हम भी नक्सली हैं।
हम्म। लोकसभा चुनाव का सरगर्मी तेज हो चुका है। वैसे में जो है एक वीडियो वायरल हो रहा है, वो भी माले प्रत्याशी जो है आरा लोकसभा क्षेत्र से। आपको बता दें उस वीडियो में ये कहा जा रहा है माले प्रत्याशी के द्वारा कि मैं नक्सल, मैं नक्सली हूँ। एक पत्रकार के माध्यम से सवाल किया जा रहा है तो उनका ये कहना है कि मैं नक्सली हूँ। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं एक्टिविस्ट नीतीश आर्यन जी। इनसे किस तरह से जो है ये नक्सल, नक्सलिस्ट जो शब्द है कितना हद तक सही है, आखिर ये शब्द आया कहाँ से, इस पर बात करेंगे। नीतीश जी स्वागत है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
ये माले के एक प्रत्याशी जो हैं लोकसभा चुनाव में कह रहे हैं कि मैं नक्सली हूँ।
हम्म हम्म देखिए, ये ये सुदामा प्रसाद भाकपा माले से आरा लोकसभा से जो गठबंधन, इंडी गठबंधन से प्रत्याशी हैं, और ये बात उन्होंने क्यों कही और कब कही, इस बात को पहले जानना होगा।
नक्सली हम्म, क्यों कहें? हम्म, हम्म,
क्योंकि देश के माननीय यशस्वी गृह मंत्री मोटा भाई का प्रोग्राम था आरा में, यानी अमित शाह का, और प्रोग्राम के दौरान मंच से अमित शाह ने कहा, एक बात कही कि नक्सली चुनाव लड़ रहे हैं और नक्सली को जितवाइएगा, अगर यहाँ से आप जिता देते हैं नक्सली को तो फिर से वही
हम्म, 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 हम्म,
दौर आ जाएगा। जो दौर से आप लोग निकले हैं, जो नक्सली का दौर था, उस दौर से आप लोग निकले हैं।
हम्म।
तो उस उस बात के बाद सुदामा प्रसाद ने खुद को नक्सली बताया है।
हम्म। हम्म।
ठीक है।
तो ये कितना तक सही है? नक्सली तो शब्द अभी बहुत सारे मतलब
देखिए, नक्सली शब्द को अगर आप जानिएगा तो नक्सली शब्द निकला कहाँ से, नक्सली शब्द होता क्या है, इस बात को तो ये तो सही बात है कहने।
आखिर नक्सली क्यों बताएँ? नक्सली मतलब सुदामा प्रसाद को क्यों बताएँ? कैसे सही बात है महाराज?
हाँ, इस अगर ये ऐसे देखिएगा तो इस माध्यम से हम भी नक्सली हैं।
नक्सली कैसे?
ठीक है, देखिए, हाँ, नक्सली शब्द देश के पश्चिम बंगाल के नक्सलबाड़ी गांव से निकला हुआ शब्द है।
आप भी नक्सली हैं? कैसे? हाँ। अच्छा।
क्यों? क्योंकि उन्नीस सौ सड़सठ में जब वहाँ चाय बागान का आंदोलन हो रहा था, जब वहाँ कृषक मजदूर थे, चाय बागान में काम करने दलित पिछड़े और वंचित लोग के वर्ग के जो मजदूर थे, उनका शोषण
हम्म हम्म। हम्म।
हो रहा था सामंती सांप्रदायिक ताकतों के द्वारा। जो सामंती लोग थे उनके द्वारा उनका शोषण हो रहा था। शोषण के दौरान आवाज उठाने के लिए चारू मजुम मजुमदार, जो उस टाइम सीपीआई के नेता थे, कॉमरेड विनोद मिश्र, इन लोगों ने इसको देखा और इनको आवाज़ बनने के लिए नक्सलबाड़ी गांव से एक आंदोलन की शुरुआत हुई और उस आंदोलन में जो लोग शामिल हुए उन लोगों को नक्सली नाम दिया गया।
मतलब दलितों को शोषण रहा था। हम्म। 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 कौन दिया नाम?
कौन दे सकते हैं? ये कोई नाम नहीं दिया, वही लोग दे सकते हैं।
गांव के, जैसे कि गांव के जो लोग।
हाँ, नक्सलबाड़ी गांव था तो उस गांव के मतलब कौन लोग दे सकते हैं, आप सब वाकिफ हैं कौन लोग ये नाम दे सकते हैं, अब बताने की कोई ज़रूरत नहीं है।
हाँ। हम्म। हम्म।
आप भी समझदार हैं, पत्रकार हैं, आप जानते हैं कि कौन लोग दे सकते हैं, क्योंकि ये देश है और ये जाति प्रधान देश है और इस देश में
जी। हम्म। हम्म।
अगर आप जाति से दलित हैं तो आप नक्स नक्सलाइट हो गए, नक्सली हो गए।
हम्म। कैसे? मतलब दलित नक्सल?
अगर आप पिछड़े हैं तो आप नक्सली हो गए।
हाँ। हाँ।
अगर आप मुसलमान हैं तो आप आतंकवादी हो गए।
हाँ। हाँ।
ये मानसिकता फैलाई गई, मेंटलिटी है। यहाँ के जो लोग हैं, सामंती टाइप के लोग हैं, जिनकी यहाँ सोच भरी हुई है, जाति जाति पाति से ग्रसित लोग हैं, जो जातीय मानसिकता से ग्रसित लोग हैं, उनकी सोच है कि जो दलित हैं वो नक्सली हो गए।
अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि यहाँ जनसंहार भी जो हो रहे थे, आपने सुना होगा बाथे बथानी जनसंहार हुआ था, लक्ष्मणपुर बाथे का जनसंहार हुआ था।
हम्म।
कौन लोग मारे गए थे?
हम्म।
छोटे छोटे मासूमों की हत्या हुई थी, जो पेट में पल रहे थे बच्चे उनकी हत्या हुई थी, गर्भवती महिलाओं की हत्या हुई थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्यों? क्योंकि ये नक्सलाइटों को जन्म देंगी।
हम्म।
देखिए मानसिकता, गर्भवती महिलाओं की इसलिए मारा गया था कि क्योंकि वो नक्सलाइटों को जन्म देंगी, और पेट में पल रहे बच्चों को मारा गया था कि जन्म लेकर ये नक्सलाइट बनेंगे।
हम्म। हाँ।
छोटे छोटे मासूमों को इसलिए मारा गया था क्योंकि ये बड़े होकर नक्सलाइट बनेंगे।
हम्म। हम्म।
तो ये मेंटलिटी है, ठीक है। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो हम भी नक्सली हैं, और नक्सली होना कोई गुनाह नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर दलितों का, वंचितों का, गरीबों का, मजलूमों का हक हकूक की लड़ाई लड़ना अगर नक्सली कहलाता है तो हमें ये स्वीकार है और आजीवन स्वीकार रहेगा, हम आजीवन नक्सली बने रहेंगे।
हम्म। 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 तो क्या आप दलितों का आवाज़ उठाने के लिए माले ही केवल पार्टी है? तो माले के ही लोगों को ना कहा गया नक्सली जी।
इसमें माले की बात नहीं है, मैं किसी पार्टी का प्रवक्ता बन के नहीं बैठा हूँ यहाँ पे।
नहीं नहीं जी। लेकिन लेकिन तो अमित शाह जी तो बोले हैं ना माले के नेता को नक्सली कि माले के नेता लोग नक्सली होते हैं नक्सली हैं।
हाँ इसलिए क्योंकि देखिए, इसलिए चूंकि यह लड़ाई जो थी, यह लड़ाई भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी लेनिनवादी के नेतृत्व में नक्सलबाड़ी आंदोलन से ये शुरुआत हुई थी।
हाँ। हाँ। हम्म।
इसकी लपट जो थी, इस उन्नीस सौ बहत्तर में भोजपुर जिले के एकवारी गांव में इसकी आग जो थी धधक उठी,
हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि वहां से आपने कॉमरेड जगदीश मास्टर का नाम जरूर सुना होगा।
हम्म हम्म।
जगदीश मास्टर, रामेश्वर यादव, कॉमरेड राम नरेश राम के नेतृत्व में जो भोजपुर में सामंती सांप्रदायिक ताकत, जो दलितों पर जुल्म अत्याचार हो रहे थे जाति के नाम पे, दलितों को वोट मारने का अधिकार नहीं था, उन्नीस सौ बहत्तर की हम बात कर रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
दलितों को मतलब कहिए तो खटिया पर बैठने का अधिकार नहीं था, कुर्सी पर जैसे हम बैठ के बात कर रहे हैं ये अधिकार नहीं था।
हम्म।
उस अधिकार को दिलाने के लिए लड़ाई जो थी नक्सलबाड़ी गांव से सीधे एकवारी गांव में आकर पहुंची, और वो लड़ाई के नेतृत्व जो माले, जो आप माले बोल रहे हैं, माले कर रही थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसलिए इसलिए ज्यादातर जो प्रत्याशी हैं आपके भाजपा समर्थित आर के सिंह, जिनको विकास पुरुष कहा जाता है, बार बार मुड़कटवा भी कहते हैं, आपने सुना होगा वीडियो के माध्यम से, आपने देखा भी होगा मुड़कटवा कहते हैं, बोलते हैं कि ये लोग बिना मतलब के, हाँ, तो ये कहना बिल्कुल उचित नहीं है।
माले नेतृत्व कर रहे थे। हम्म। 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 हम्म, माले को मुड़कटवा सब बोले।
लड़ाई लड़ी गई है और वो लड़ाई का नेतृत्व माले ने किया था, इसलिए माले को जी।
हम्म। चलिए एक सवाल है मेरा, आपने बोला कि माले जो है उन्नीस सौ बासठ साठ सत्तर के ईस्वी के समय में जो है उस लड़ाई को जो है मार्क्सवादी लेनिनवादी जो लड़ाई है उसको जो है आगे बढ़ाया, तो उस समय सर आ, उस
हम्म। जोर ज, जोरू और जमीन की लड़ाई थी, ठीक है, मार्क्सवादी लेनिनवादी की लड़ाई थी, विचारधारा थी मार्क्सवादी, हाँ जी।
हम्म, जो सामंतवादी सामंतवादी विचारधारा की तरफ लड़ाई था। तो आप बताइए माले तो आज के समय में उस समय जो है कांग्रेस की सरकार थी, माले आज के समय में जो है कांग्रेस के साथ है, राजद के साथ है, सभी लोग आप महागठबंधन कर रहे हैं, अब लड़ाई लोग बीजेपी से है, तो कैसे कह सकते हैं उस समय कांग्रेस से लड़ाई कर रहे थे आप, कांग्रेस के लोग सामंतवादी आप घोषित कर रहे थे, अब वर्तमान समय में बीजे के आप बीजेपी के जो नेता हैं और जो लोग हैं उनको आप सामंतवादी घोषित कर रहे हैं, ये तो जो लड़ाई आपका उल्टी पड़ गई।
हम्म। हम्म। जी। जी। देखिए। देखिए, हम्म।
फिर कैसे लड़ाई उल्टी नहीं पड़ी?
उल्टी लड़ाई नहीं पड़ी है, समय की मांग है कि देश में जो तानाशाही तानाशाही चल रही है, उस तानाशाही को कौन लोग चला रहे हैं, उस तानाशाही में क्या आपको लगता है कि कांग्रेस के राज में जो यहाँ बेरोजगार लोग बैठे हैं, जो भ्रष्ट, जो बेरोजगारी चरम सीमा पर बढ़ी, जो महंगाई चरम सीमा पर बढ़ी, आपको लगता है कांग्रेस के राज में ये बढ़ रहा था?
हाँ। हाँ हाँ। हाँ। हम्म।
तो समय की मांग है।
हम्म।
और अभी कांग्रेस की जो विचारधारा है, क्या लगता है आपको कांग्रेस की विचारधारा विपरीत है?
हम्म।
क्या लगता है कांग्रेस की विचारधारा बाबा साहब अंबेडकर की विचारधारा से विपरीत थोड़े है अभी। अभी पहले क्या था, अब पहले की लड़ाई की आपने बात किया, सरकार ज़रूर कांग्रेस की थी, लेकिन लड़ाई में जो लोग शामिल थे वो कौन लोग थे, वो कौन लोग थे?
विपरीत विपरीत तो थी ना जी। हाँ। हाँ। हम्म। सामंतवादी थे लोग।
अगड़ी जाति के लोग थे। सामंतवादी कौन? अगड़ी जाति के लोग थे, जिनके पास जमीन होता था, जो जमींदार होते थे, वो लोग दमन करते थे।
हम्म। हम्म। तो आप जो
बना था तो एक प्रावधान संविधान में था, संविधान में कि अगले पांच साल के बाद फिर से चुनाव होंगे, पांच साल के बाद फिर से चुनाव होंगे।
हाँ। हाँ। हाँ।
क्यों? क्योंकि आप तानाशाह नहीं बनिएगा, आप मनमानी नहीं कीजिएगा।
हम्म। हम्म।
अगर आप मनमानी कीजिएगा पांच साल के दरमियान तो आपको पुनः जनता जो होती है इस लोकतंत्र में सर्वोपरि जनता मालिक होती है।
हम्म। हम्म।
जनता अगर आसमान में आपको उठाना जानती है तो लाकर जमीन पर पटकना भी जानती है।
हम्म। मतलब आप मान
और एक बात आप शायद भूल गए हैं कि आर के सिंह जो प्रत्याशी हैं, ये मंच से बार बार कहते आते हैं कि ये लोग नक्सली हैं, ये लोग नक्सलियों को बढ़ावा देते हैं, मुड़ी कटवा है।
हम्म। हम्म। मुड़ी काटवा सब का कह तो मुड़ी काटवा लोग
तो मैं आर के सिंह से एक बात पूछना चाहूँगा आपके माध्यम से कि आर के सिंह से एक बात पूछ लूँ कि आर के सिंह आप ये बताइए कि अगर दलितों पर जो जुल्म अत्याचार हो रहे थे, दलितों का जनसंहार करने वाले के आप साथ लेकर घूम रहे हैं, दलितों का जनसंहार रचाने वाले परमेश्वर मुखिया का आप लोग पैर पूछते हैं, तो आप लोग क्या हैं?
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
ये लोग दलित विरोधी लोग हो गए।
हम्म।
फिर ये लोग किस मुंह से दलित के दरवाजे पर जाएंगे, दलितों से वोट लेंगे? जिनके घर की हत्या हुई, जिनका सुहाग उजड़ गया, जिनके सर से पिता का साया उठ गया, जिनके गोद सुने हो गए, उनके दरवाजे पे किस मुंह से जाएंगे?
हम्म। हम्म।
और उस लड़ाई को किसी ने लड़ा, उनके बचाव को किसी ने किया, आप उसको नक्सलाइट बोल दिए। प्रत्येक क्रिया के विरुद्ध में एक प्रतिक्रिया होती है, उस प्रतिक्रिया को माले ने अंजाम दे दिया।
हम्म। हम्म।
कोई कितना भी कमजोर हो, कितना दिन तक सहिएगा?
तो मतलब सहने का नहीं है तो संविधान तो बनाया गया है ना।
देखिए, संविधान बनाया गया था, लेकिन धरातल पर लागू कब हुआ?
हम्म।
लड़ाई लड़ी गई, ठीक है, संविधान जरूर बना था इस देश में, लेकिन किसके हाथ में सत्ता थी, कौन लोग सत्ता का संचालन कर रहे थे?
हम्म। तो फिर तो वही लोग तो आज बनेंगे।
चुनाव होगा, फिर चुनाव होगा पांच साल के बाद।
तो आप
मनमानी किसी का नहीं चलेगा लोकतंत्र में। लोकतंत्र में हम मालिक हैं, हम जनता हैं, हम मालिक हैं, और जनता चुनाव करेगी, जनता तय करेगी ये देश कैसे चलेगा।
हाँ। हम्म। आप कब डिसी आप कैसे आप कब डिसीजन मेकर बनेंगे? आप कब डिसीजन मेकर बनेंगे? आप कब जो है
हम ही तो डिसीजन लेते हैं कि किसकी सरकार बनेगी, हम जनता ही डिसीजन लेते हैं किसकी सरकार बनेगी।
हाँ।
हम ही तो मेकर हैं यहाँ के, हम सरकार मेकर हैं यहाँ के, डिसीजन मेकर नहीं है।
तो फिर सरकार कब इधर सरकार बनाते हैं? जिसका सरकार आप जिसका सरकार आप बनाते हैं उस सरकार में उसकी सामंतवादी विचारधारा लोग पनपने लगते हैं, तो कब सामंतवादी विचारधारा खत्म कर पाइएगा?
हाँ। देखिए, ये खत्म होने वाली चीज थोड़े है, लंबी लड़ाई है, लड़ाई लंबी लड़नी पड़ेगी।
हाँ। हाँ।
सामंतों से लड़ा, लड़ाई बहुत लंबी लड़ी गई है और लंबी लड़नी पड़ेगी।
हम्म।
और इस हिसाब से जो बात कही गई है सुदामा प्रसाद के द्वारा, उस बात का मैं समर्थन करता हूँ।
हम्म।
इस हिसाब से हम सब नक्सली हैं, तमाम लोग नक्सली हैं जो बिल्कुल समर्थन करते हैं।
मतलब सुदामा प्रसाद जी के बातों का आप समर्थन कर रहे हैं कि नक्सली हैं।
बिल्कुल इससे चुनाव पर कोई प्रभाव पड़ने वाला नहीं है। पिछड़े के लोग और जो बुद्धिजीवी वर्ग है, जो समझदार लोग हैं, जो समझते हैं, जो भाजपा की नीतियों को समझ रहे हैं, वो तमाम लोग भाजपा के विरोध में वोट कर रहे हैं।
हम्म। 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 चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद नीतीश जी।
ये आपका भी धन्यवाद।
चलिए, देख सकते हैं हमारे साथ मौजूद थे द एक्टिविस्ट नीतीश जी और नीतीश आर्यन जी। देखिए, चुनाव प्रचार के दौरान जो है इस बात को जो है कहा गया है, मोदी देश के गृह मंत्री अमित शाह जी के द्वारा ये कहा गया है कि आरा लोकसभा क्षेत्र में एक जो है अधिकारी यानी आर के सिंह और दूसरी तरफ जो है नक्सली खड़ा हुआ है चुनाव में, तो आप किसको वोट कीजिएगा? आप नक्सली को वोट कीजिएगा?
एक चीज और भूल गया कि अगर ये नक्सली बोलते हैं अमित शाह, तो सरकार आपकी है, नक्सली पर प्रतिबंध है, तो फिर आप नक्सली को चुनाव लड़ने क्यों दे रहे हैं?
हाँ। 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 हाँ।
क्यों दे रहे हैं नक्सली को चुनाव लड़ने?
जी।
ये सवाल बनता है ना, इस सवाल का जवाब दे पाएंगे अमित शाह और आर के सिंह?
हम्म। नहीं दे पाएंगे।
दे पाएंगे? नहीं दे पाएंगे। सरकार आपकी है ना, नहीं लड़ने देते, रोक लगा देते, बोल देते कि नक्सली बोल रहे हैं, इनकी जो नामांकन है रद्द कर दिया जाए।
हम्म। हम्म।
सरकार आपकी है।
चलिए, देख सकते हैं कि खैर आपका क्या राय है इस नक्सली, नक्सलवाद, नक्सली सोच विचारधारा, नक्सली शब्द पर? हालांकि जो है आए दिन जो है पेपरों में हम लोग पढ़ा करते हैं जो है कहीं ये नक्सली नक्सलवाद के बारे में। आपका क्या सोच है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। खास इस तरह से आप लोग देखते रहे थे Parsumit Live News जनता हाल्ट। मैं reporter Amit Kumar Singh, thank you, जय हिंद।